IPFS के बारे में तो उससे
Welcome back to my channel code eater. Code eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं working of IPFS के बारे में। तो आइए शुरू करते हैं। अगर हम बात करें working of IPFS के बारे में तो उससे पहले हमें जानना होगा IPFS नोड क्या होती है। तो IPFS नोड वो हर नोड है जो कि IPFS के सॉफ्टवेयर को रन कर रही है। मतलब जो भी सिस्टम IPFS के सॉफ्टवेयर को रन कर रहा है वो क्या कहलाएगा, वो आपका IPFS नोड कहलाएगा। अब कंसिडर करते हैं कि ये हमारा IPFS का एक नेटवर्क है, ठीक है, जहाँ पे A, B, E, C, F ये सब क्या है, IPFS की नोड है। मतलब कि ये क्या कर रही है, ये IPFS का सॉफ्टवेयर को एक तरह से अपने पास अपने सिस्टम पे रन कर रहे हैं, और जो कि हम लोग भी प्रैक्टिकली करके देखेंगे आने वाले वीडियोस में, बट अभी हम लोग इसको थ्योरेटिकली समझेंगे किस तरह से IPFS work करता है, ठीक है। अब लेट्स से लेट्स से ए क्या है, एक इमेज को अपलोड करना चाहता है IPFS पे, ठीक है। तो ये एक इमेज है, Code Eater की इमेज है, ठीक है। मैं यहाँ पे थोड़ा एडवर्टाइजिंग कर रहा हूँ, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे ये Code Eater की एक इमेज है और ए चाहता है कि मैं इसको IPFS में अपलोड कर दूँ। तो ए क्या करेगा, अपने सिस्टम पे IPFS का सॉफ्टवेयर रन करेगा और फिर क्या करेगा, इस इमेज को IPFS पे स्टोर कर देगा। तो जैसे ही ए IPFS पे ये इमेज अपलोड करेगा तो क्या होगा, ए के पास ये इमेज एज अ कैश में, मतलब जो इसकी कैशे मेमोरी है, जो ए की कैशे मेमोरी है, उसमें जाके ये इमेज क्या हो जाएगी, जाके स्टोर हो जाएगी। अब ये जब इमेज ए की कैशे में स्टोर हो जाएगी तो IPFS के थ्रू अब क्या होगा, ये इमेज जो आप देख रहे हो, जो ए के पास अब स्टोर होगी, इसके कैशे में स्टोर हो गई है, अब वो क्या होगी, सारे जितने भी यहाँ पे पीयर्स हैं, ये बी सी ई एफ, इन सब को ये इमेज अब एक्सेसिबल हो जाएगी। एक्सेसिबल हो जाएगी इसका मतलब ये नहीं है कि इन सब के पास ये इमेज आ गई है, बस मैं कह रहा हूँ कि एक्सेसिबल है मतलब कि अब ये चाहें तो ए से इस इमेज के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो IPFS का जैसे ही ए ने सॉफ्टवेयर रन किया, ये इमेज क्या हुई, ए के कैशे में आके स्टोर हो गई, ठीक। अब इस इमेज को हटा देते हैं, इसका कोई काम नहीं है। अब लेट्स से, ठीक है, अभी ए के पास ये इमेज है, अभी किसी और के पास ये इमेज नहीं है, अभी सिर्फ और सिर्फ हम मान रहे हैं कि ये आप जो IPFS है, जब ए ने इसको अपलोड किया तो यहाँ पे ए के पास ये इमेज है, बट अब ये एक्सेसिबल हो गई है सारी के सारे जितने भी IPFS के नोड हैं। अब मान लेते हैं कि ई को भी ये इमेज चाहिए, तो वो क्या कहेगा, IPFS से वो कहेगा कि भाई जितने भी मेरे पास पीयर्स हैं, किसी के पास क्या ये वाली इमेज है, ठीक है। अब ये सब कैसे होगा ये हम लोग प्रैक्टिकली देखेंगे, अभी के लिए बस इतना सुन लो। ई क्या करेगा, ई कहेगा कि क्या भाई IPFS किसी के पास ये Code Eater वाली इमेज है क्या। तो IPFS क्या करेगा, जितने भी पीयर्स होंगे उनको सर्च करेगा और चेक करेगा कि अच्छा किसके पास ये Code Eater वाली इमेज है, वो तुरंत से वो इमेज क्या करेगा, ई को वहां से ट्रांसफर कर देगा। तो इस केस में अभी सिर्फ और सिर्फ ए के पास वो इमेज थी, तो क्या हुआ, जैसे ही ई ने रिक्वेस्ट की तो ए से वो इमेज कहाँ पे आ गई, ई के पास आ गई। और ये इमेज भी अब ई के कैशे में स्टोर हो चुकी है और ये इमेज भी अब सारे पीयर्स को एक्सेसिबल है, मतलब कि ये इमेज और ये इमेज अब सारे जितने भी पीयर्स हैं यहाँ पे B C E B C F, इन सब को ये इमेज क्या है, एक्सेसिबल है। ए को भी एक्सेसिबल है, मगर ए के पास पहले से ही है तो आई डोंट थिंक सो उसमें कोई सेंस बनता है। मगर हाँ, बी सी एफ के पास अब यहाँ से भी वो चाहे तो इस इमेज को ले सकते हैं, चाहे तो यहाँ से भी वो इमेज को ले सकते हैं।
और अब आता है इंटरेस्टिंग पार्ट। इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है, अब मान लेते हैं एफ को भी ये Code Eater वाली इमेज चाहिए, ठीक है, जो ए के पास भी है, जो ई के पास भी है। अब एफ फिर से IPFS से कहेगा भाई मुझे इमेज चाहिए Code Eater वाली, तो IPFS फिर से पूछेगा किसके किसके पास ये इमेज है, तो तुरंत से आंसर आएगा ए के पास और ई के पास। अगर ये नॉर्मल क्लाइंट सर्वर सिस्टम होता तब क्या होता, तब वो होता कि या तो वो ए से पूरी इमेज आया मतलब आ जाती एफ के पास, या तो फिर ई के पास, ई से वो इमेज एफ के पास आती है। ऐसे ही होता है ना क्लाइंट सर्वर में कि एक सर्वर होता है, एक क्लाइंट होता है, क्लाइंट कोई रिक्वेस्ट करता है और क्लाइंट फिर जो भी रिक्वेस्ट करता है सर्वर उसको ट्रांसफर कर देता है। मगर क्योंकि अब हम लोग IPFS यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हम लोग एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम यूज़ कर रहे हैं जो कि एक पीयर टू पीयर टाइप का है, अब क्या होगा, लेट्स से जब एफ रिक्वेस्ट करेगा इस इमेज के लिए तो IPFS क्या करेगा, IPFS का प्रोटोकॉल क्या करेगा, वो कुछ अमाउंट ऑफ इमेज ए से ट्रांसफर कर देगा और कुछ अमाउंट ऑफ इमेज ई से ट्रांसफर कर देगा। इसका क्या मतलब है, मान लेते हैं कि अगर ये इमेज लेट्स से टेन के बी की है, ठीक है, टेन के बी की इमेज थी, तो वो क्या करेगा, कुछ चंक ऑफ इमेज मतलब कुछ amount of data, let's say two K B of data, two K B of image वो ए से एफ के पास भेजेगा, और जो remaining eight K B of image है वो कहाँ से भेजेगा, वो ई के पास से भेजेगा। ऐसा कैसे हो पा रहा है, ये IPFS सारी चीज़ें अपने आप मैनेज कर लेता है। उसके पास जो प्रोटोकॉल्स हैं, जो डेटा स्ट्रक्चर्स हैं, इसके बारे में हमने बात भी की थी, उनके थ्रू ये सारी चीज़ें वो मैनेज कर लेता है। तो वो क्या करेगा, टू के बी ऑफ इमेज उसने ए से ली, एट के बी ऑफ इमेज उसने ई से ली, और टोटल जो टेन के बी ऑफ इमेज की इधर से और इधर से मिला के टेन के बी ऑफ इमेज किसको दे दी, एफ को दे दी। अब ऐसा भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि यहाँ से टू ही के बी होगा, हो सकता है यहाँ से फाइव के बी ऑफ इमेज है, यहाँ से फाइव के बी ऑफ इमेज है। मेरा कहने का मतलब क्या है, मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ से अब एक फ़ायदे वाली चीज़ हो रही है कि किसी एक पर्टिकुलर, किसी एक पर्टिकुलर पीयर पे कोई जोर नहीं पड़ेगा, उसकी बैंडविड्थ पे कोई जोर नहीं पड़ेगा। रीज़न भी क्योंकि अब आधा अमाउंट ऑफ डेटा हो सकता है ए से मिल रहा हो, कुछ अमाउंट ऑफ डेटा ई से मिल रहा हो, और इससे क्या हुआ, किसी की भी बैंडविड्थ पे ज़्यादा असर नहीं पड़ा। अगर यही चीज़ क्लाइंट सर्वर होती तो पूरा पूरा असर किससे पड़ता, सर्वर पे पड़ता, क्योंकि हम सर्वर से ही इमेज को रिक्वेस्ट कर पाते। मगर इस केस में हम कुछ कुछ अमाउंट ऑफ इमेज जितने लोगों के पास वो इमेज है, मतलब ए ई के पास है, तो हम क्या कर सकते हैं, थोड़ी थोड़ी इमेज वहाँ वहाँ से ट्रांसफर कर सकते हैं। तो अब हमारे पास IPFS नेटवर्क में अगर आप देखोगे तो तीन जगह ये इमेज आ चुकी है। अब लेट्स से अगर सी को ये इमेज चाहिए तो अब सी क्या कर सकता है, फिर से रिक्वेस्ट करेगा IPFS से। IPFS क्या करेगा, कुछ अमाउंट ऑफ इमेज यहाँ से, कुछ अमाउंट ऑफ इमेज यहाँ से और कुछ अमाउंट ऑफ इमेज यहाँ से ट्रांसफर करेगा। और ये भी कोई मैंडेटरी क्राइटेरिया नहीं है, ये चीज़ डिपेंड करती है कि आप किस पीयर के पास कितने हो, किस पीयर की नेटवर्क स्पीड कितनी है, इन सारी चीज़ों पे क्राइटेरिया पे डिपेंड करता है। हो सकता है सिर्फ और सिर्फ एफ और ई से ही डेटा इसी के पास आए, हो सकता है कि ए ई एफ सबसे डेटा साफ मतलब उसके पास आए। लेट्स से टेन के बी की अगर इमेज थी, थ्री के बी यहाँ से आया, फोर के बी यहाँ से आया, और रिमेनिंग जो थ्री के बी था वो एफ के पास आया।
और ये भी हो सकता है कि सिर्फ और सिर्फ किसी ए, ई या एफ से ही पूरी पूरी इमेज आ जाए। तो ये सारी पॉसिबिलिटी हैं और ये सब चीज़ें प्रोटोकॉल मैनेज करता है, आपको इसके लिए बिल्कुल परेशान नहीं होना पड़ता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये क्या है, पॉसिबिलिटी हमारे पास ये है कि इमेज कहीं से भी अब आ सकती है, थोड़े थोड़े अमाउंट से chunks of blocks of image में वो आ सकती है और सी के पास स्टोर हो सकती है। तो इस तरह से क्या होगा, सी के पास भी इमेज आ जाएगी। अब एक और केस की बात कर लेते हैं। इस केस में क्या होता है कि मान लेते हैं कि जो हमारे A E F, A E F C थे, ये सब क्या है, अब हमारे IPFS के नोड है जिनके पास ये इमेज है। कुछ टाइम बाद क्या हुआ, ए ई एफ ने कहा कि भाई हमें क्या है ना, नोड नहीं बनना है, हम अपने आप को ऑफ कर दे रहे हैं। उन्होंने क्या किया, अपने आप को ऑफ कर दिया। उन्होंने बिल्कुल अपने आप को ऑफ कर दिया। मगर अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो डेफिनेटली अगर बी यहाँ से डेटा नहीं ले सकता, मतलब ए ई एफ से तो डेटा नहीं ले सकता, मगर अभी भी वो डेटा कहाँ से ले सकता है, सी से वो डेटा ले सकता है और उस डेटा की रिक्वेस्ट सी से कर सकता है। तो इससे क्या चीज़ प्रूव होती है, इससे ये चीज़ प्रूव होती है, लेट से अगर कल को हमारे पास मतलब एक नेटवर्क में थाउजेंड्स ऑफ IPFS की नोट्स हैं, अगर उसमें से कल को अगर हंड्रेड या फिर कुछ टेन बंद भी हो जाती हैं, स्टिल आपका जो डेटा था वो हमेशा के लिए प्रेजेंट रहेगा IPFS के नेटवर्क पे। क्योंकि अगर आप पीछे वाले पे, मतलब पीछे वाले स्लाइड पर अगर हम फिर से जाएं तो ये तीनों लोग क्या हो चुके थे, एक तरह से अपने आप को ऑफ कर चुके थे, अपने आप को कट ऑफ कर चुके थे। अगर ये चीज़ क्लाइंट सर्वर के फेस में होती तो क्या होता, अगर मान लो ये सब सर्वर होते तो अब हमें अपना डेटा कहीं से भी नहीं मिल पाता, क्योंकि सर्वर क्या हो गया है, बंद हो चुका है। मगर क्योंकि ये एक IPFS एक डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, अभी भी ये डेटा कहीं ना कहीं अवेलेबल है जो कि सी है। तो अब बी क्या कर सकता है, ये डेटा सी से भी ले सकता है। तो यहाँ पे तो मैंने बहुत ही छोटा सा एग्जांपल लिया जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ फाइव सिस्टम है, मगर आप इमेजिन करो जहाँ पे थाउजेंड्स ऑफ नोड्स हैं और आपने अपना डेटा IPFS पे नोड पे मतलब IPFS पे अपलोड कर दिया। अब आपका डेटा अगर कोई कोई रिक्वेस्ट करता है, जैसे जैसे जो जो रिक्वेस्ट करता जाता है, आपका डेटा वो क्या होता जाएगा, multiple like thousands of copy उस डेटा की पूरे नेटवर्क पे बन जाएंगी। और अब आपका डेटा कोई भी रिमूव नहीं कर सकता। अगर कल को कोई चाहता है कि भाई मैं ये बंद कर दूंगा, ये बंद कर दूंगा, ये बंद कर दूंगा, तो बिल्कुल बंद कर सकता है। बट क्योंकि कोई ना कोई नोड ऐसा होगा जिसके पास आपका डेटा होगा, आप क्या कर सकते हो, उससे रिक्वेस्ट कर सकते हो और अपने डेटा को वहाँ से हासिल कर सकते हो। इसी तरह से आपका IPFS work करता है। एक बार इसको फिर से समराइज कर लेते हैं, बहुत ही सिंपल है, कोई बड़ा प्रोसेस नहीं है आई बिलीव। बस इसमें समझना ये है कि यहाँ पे ए था, उसको एक डेटा चाहिए, तो मतलब उसने IPFS में ये डेटा क्या किया, अपलोड किया। अब ये डेटा एक ही कैशे में आ चुका है। अब अगर कोई भी ए से रिक्वेस्ट कर सकता, मतलब अब जैसे ही ये डेटा एक ही कैशे में आया, अब कोई भी इस डेटा को रिक्वेस्ट कर सकता है, मतलब जो भी IPFS की नोड है वो इस डेटा को ए से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि पहले केस में ई ने किया तो ई के पास ये डेटा आ गया। अब ए और ई के पास क्योंकि डेटा है तो दोनों से भी डेटा लिया जा सकता है। तो एफ क्या करता है, थोड़ा अमाउंट ए से लेता है, थोड़ा अमाउंट ई से लेता है, और ये सब चीज़ें कौन मैनेज करता है, ये हमारा IPFS मैनेज करता है, IPFS protocol मैनेज करता है, जो हमें नहीं करना होता। IPFS इस सारी चीज़ें देखता है, वो depending on the internet speed, bandwidth, ये सारी चीज़ों को देखते हुए। एफ के पास भी यहाँ पे डेटा आ गया। अब जैसे ही एफ के पास डेटा आ गया, अब हमारे तीन IPFS की नोड के पास ये डेटा है। अब इन तीनों से कोई भी डेटा ले सकता है, मतलब थोड़ा थोड़ा अमाउंट करके ले सकता है और डेटा को एक्सेस कर सकता है। जैसे यहाँ पे सी ने इस तरह से कुछ किया, ठीक।
अब इस केस में क्या हुआ, जो हमारा नेक्स्ट केस था जहाँ पे कि कुछ IPFS नोड ने अपने आप को बैक ऑफ कर लिया, अपने आप को हटा दिया, मगर स्टिल हमारा डेटा क्योंकि सी के पास था तो कोई ना कोई अभी भी सी से वो डेटा ले सकता है। मतलब कि हमारा डेटा एक तरह से डिस्ट्रॉय अभी भी नहीं हुआ है और क्या कर सकता है, कोई और नोड इससे सी से रिक्वेस्ट करके वो डेटा अपने पास रख सकता है। इसी तरह से हमारा IPFS work करता है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि मैं डेली नए वीडियोस अपलोड करता हूँ, रेगुलरली मेरे चैनल पर नए नए कोर्सेज भी अपलोड होते हैं। साथ ही साथ ही हमारी Instagram की कम्युनिटी है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और डायरेक्टली मुझसे इंटरेक्ट कर सकते हैं। और जो भी कोर्सेज से रिलेटेड अपडेट होते हैं मैं उस उसे Instagram की आईडी पे करता हूँ, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आप बिल्कुल लाइक करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना, ठीक है। Bye bye.